हेलो दोस्तों, मेरा नाम Bhupendra पटेल है और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल एलसीएस कि जैसे मैंने कल एक वीडियो डाला था for the seven plus band courses, right. So आज मुझे एक नई अपडेट मिली है कि आप भी चौंक जाओगे इस अपडेट को जानने के बाद, राइट, कि कई बच्चों को जो थंबनेल देखा है तो उन लोग परेशान हो गए कि नहीं एग्जाम पैटर्न चेंज हो गया, क्या अपडेट आया है और ऐसा भी क्या होता है IELTS एग्जाम में, राइट। सो मैं यहाँ पे आपको वन बाय वन बताऊंगा कि क्या एग्जैक्टली चेंज हुआ था जो रिसेंट एग्जाम में। सो, इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप सबको रिक्वेस्ट करता हूं कि अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं जैसे ही कुछ नया अपडेट आपके साथ शेयर करूं तो आपको इजीली नोटिफिकेशन मिलता रहे। सो बेसिकली जो हमारा एग्जाम पैटर्न होता है तो वो पहले क्या होता है कि पहले लिसनिंग होता है, देन रीडिंग एंड फाइनली जो हमारा होता है writing on the LRW. But जो स्पीकिंग होता है वो वेरिएशन होता है कि कब होता है कि suppose depends on the speaking examiner, right. जो आपका बिफोर the exam LRW होता है और आफ्टर the LRW होता है, उसकी जो भी स्लॉट अवेलेबिलिटी होती है उसके हिसाब से आपको अरेंज किया जाता है। लेकिन जो मैंने रिसेंट एग्जाम हुई थी इन ऑस्ट्रेलिया, सो मेरे एक दो व्यूअर हो गए शायद जो भी इंडियन भी हो गए, सो उन्होंने मेल करके मुझे एक चीज़ बताई कि सर यहाँ पे एक रिसेंट एग्जाम हुई उसमें बहुत बड़ा ड्रास्टिक चेंज आया है। So what is the that changes, right. So मैं आपको बताऊंगा कि वो चेंजेस क्या था, आप भी परेशान हो जाओगे क्योंकि जब भी आप एग्जाम देने जाते हो तो वहां पे आपका माइंडसेट क्या रहता है LRW के दिन कि मैं पहले लिसनिंग दूंगा अच्छे से, then reading and finally writing. So ये सबका ह्यूमन मेंटालिटी है, जो पैटर्न है स्टैंडर्ड। लेकिन जो अभी जो ऑस्ट्रेलिया में जो एग्जाम हुई उसमें थोड़ा बहुत चेंजेस हुआ आया है कि वो चेंजेस क्या है तो मैं आपको बताऊंगा और आप परेशान भी हो जाओगे कि जो भी एग्जामिनर वहां पे टेस्ट कंडक्ट हुई उस दिन, सो पहले लिसनिंग नहीं, रीडिंग नहीं, पहले राइटिंग टास्क दिया गया, then reading and finally listening. बच्चे बहुत कंफ्यूज हो गए थे, वो बोल रहा था कि सर हमने हम प्रिपेयर करके जाते हैं लिसनिंग, रीडिंग और राइटिंग पैटर्न से, लेकिन जो पहले से ही राइटिंग दे देते हैं सो हमारा हाफ एंड माइंड जो भी राइटिंग में चला जाता है, लेकिन जो हमारा मेंटली प्रिपरेशन होता है, जो हम कॉन्सेंट्रेट करना चाहते हैं कि मैक्सिमम बैंड स्कोर अचीव करना चाहते हैं लिसनिंग में एज वेल एज रीडिंग में, वो नहीं हो पा रहा है। क्यों? सो, जो भी ऐसा कुछ टॉपिक आ जाता है आपको राइटिंग में, टास्क वन और टास्क टू, इसमें आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, सोचना पड़ता है, तो आप उस पर थोड़ा टाइम निकालोगे तो आपका माइंड क्या हो जाएगा, वहां से डिस्ट्रैक्ट हो जाएगा। जो आप कंसंट्रेट करके गए हो कि हमें लिसनिंग में नहीं सेवन या एट बैंड लाना है और रीडिंग में भी लाना है, तो जब भी आपको कोई अलग टास्क दे देता है तो आप कंफ्यूज हो जाते हो, राइट। सो ये हमारी ह्यूमन मेंटालिटी है। देन जो सेकंड उन्होंने एग्जाम दिया तो बच्चे सोच रहे थे कि राइटिंग के बाद हमें लिसनिंग देंगे, लेकिन नहीं, उन्होंने क्या किया, लिसनिंग की बजाय रीडिंग दे दिया एक घंटे का, और फाइनली जो थर्ड सेशन था उसमें लिसनिंग दिया गया। सो, ये बहुत बड़ा चेंजेस हुआ था लास्ट वीक में जो एक एग्जाम हुई थी ऑस्ट्रेलिया में। सो, वो आपके साथ मैं शेयर करता हूँ इस वीडियो को। सो, इस वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर देना, क्योंकि आपको मैं जैसे ही कुछ नया अपडेट आता है तो मैं शेयर करता रहूंगा। और वन मोर थिंग, जो मैंने लास्ट वीडियो डाली थी कि आपको सेवन प्लस बैंड का कोई कोर्स चाहिए तो मेरे पास है available, I have downloaded from the internet. So please uh, write your email address in the comment box, so I will share with you definitely. So thank you so much for watching my YouTube channel LCS.